जितनी जितनी आपको पता पॉपुलर हुई हैं वो किस वजह से हुई हैं कि उनकी अपनी ये जो गलत उन्होंने हरकत करी है, जो अपना घर बार छोड़ के, अपने शोहर को वहाँ का शोहर को छोड़ के, वहाँ उनके तलाक भी नहीं हुआ और उसके बावजूद यहाँ अपने बच्चों को छोड़ छाड़ के सब यहाँ पे लेके आ गई हैं, जिसकी वजह से यहाँ की नागरिकता मांग रही हैं कि हमारा बिल्कुल सपोर्ट उनके साथ नहीं है। तो इसी तरह से अंजू जी ने भी, अंजू ने स्टेप उठाया। गलत का साथ देने का मीनिंग है कि आप भी कहीं ना कहीं गलत हो। और आपको लगता है हमारे देश के संविधान में इस तरह की महिलाओं को कोई सपोर्ट मिलनी चाहिए कि seema haider को वापस भेजना चाहिए?
seema haider को लेकर नए नए खुलासे हो रहे हैं। खुलासे हो रहे हैं कि डॉक्टर एपी सिंह उनके वकील नहीं है। खुलासा हो रहा है कि अभी तक seema haider का अपने पूर्व पति gulam haider के साथ तलाक नहीं हुआ है। खुलासा हो रहा है कि जिस मौजूदा sachin meena के साथ वो रहती हैं वो उनके पति नहीं हैं, क्योंकि शादी के कोई दस्तावेज नहीं है। खुलासा हो रहा है कि seema haider अभी भी मुस्लिम धर्म से ही ताल्लुक रखती हैं, धर्म परिवर्तन नहीं हुआ है। ये सारे खुलासे जो हैं वो gulam haider के भारत में नियुक्त किए गए वकील मोमिन मलिक ने किए हैं। तमाम इन सारे द-, दस्तावेजों, इन सारे खुलासों के बाद हम जनता की राय ले रहे हैं। ज्यादा बातचीत के लिए हमारे साथ में महिला विकास मंच से सरिता ढींगरा जी हैं, उनसे बात करेंगे कि वो महिलाओं के उत्थान के लिए सबसे पहले क्या-क्या काम करती हैं और seema haider को लेके क्या वो नजरिया रखती हैं। उन तमाम चीजों के ऊपर हम जो है वो बात करेंगे। तो, अ, हम ये बात पूछेंगे सरिता जी, महिला विकास मंच, सबसे पहले तो महिला विकास मंच की अगर हम बात करें तो महिला विकास मंच के लिए आपने जो है रिद्धि सीधी महिला मंच जो है वो आपका, आप होली सेलिब्रेशन भी जो है वो अभी करने जा रही हैं, 19 मार्च का आपका कार्यक्रम है, ऐसे बहुत सारे कार्यक्रम आप करती रहती हैं। सवाल ये है सबसे पहले कि महिला रिद्धि सी-, रिद्धि सीधी महिला मंच जो है वो आपका, ये कैसे काम करता है, पहले इसके ऊपर बात करें।
रिद्धि सिद्धि महिला मंच हमारे दो फाउंडर हैं, जिसमें सरिता ढींगरा, मैं खुद और मेरे साथ मीनाक्षी मित्तल जी जुड़ी हुई हैं, जो कि मैं इसकी फाउंडर हैं। और हम लोग मिलके महिलाओं के लिए मेन काम करते हैं इसके अंदर। और जितनी महिलाएं जो लोग काम, जो अपनी परफॉर्मेंस दिखाना चाहती हैं, जिनके अंदर लेडीज़ों के अंदर इतना हुनर होता है कि उस हुनर को वापस लाने के लिए, उनको दिखाने के लिए, उनको प्रोत्साहित करने के लिए कोई ना कोई होना चाहिए। हम लोग उनको एक ऐसा प्लेटफॉर्म देते हैं, एक ऐसा मंच देते हैं जिसमें वो अपने आप को अपना आगे दिखा सकें। तो हम लोग उनको जो भी उनके अंदर, जैसे कुछ लेडीज़ हैं वर्किंग नहीं है, हम उनको उनके जो, जो प्रो-, प्रो-, उनके पास प्रोडक्ट्स वगैरह होते हैं बट वो सेल आउट नहीं कर पाती, हम उनके लिए एक एग्जीबिशन का इंतजाम करते हैं ताकि एक जगह पे खड़े होके सारी जितनी भी मीडिया, जितनी भी पब्लिक उनकी है वो आके उनके प्रोडक्ट को देख सके। क्योंकि देखो हर लेडीज़ के बस का नहीं होता कि हर जगह पे अपनी शॉप खरीद करके अपने घर भी चला सकें, बच्चे भी पाल सकें और साथ में अपना काम भी कर सकें और आत्मनिर्भर बन सकें।
बिल्कुल, घर भी है। बिल्कुल।
आज हमारे देश में सबसे ज़्यादा ज़रूरत है लेडीज़ को सबसे पहले आत्मनिर्भर बनाने की। और यदि उसके लिए कोई आगे कदम बढ़ाता है तो हमारे साथ काफ़ी हमारी टीम है जिसमें लेडीज़ में काफ़ी मिलकर हम सब लोग एक साथ इकट्ठे होकर काम करते हैं और लेडीज़ों को फुल सपोर्ट देते हैं। तो हम जिनको देते हैं उनके साथ के ही हमें और इस तरह से राह में सारी लेडीज़ मिलती हैं, उनको लगता है कि वाकई में एक ऐसा मंच बना हुआ है जिसमें सरिता जी और मीनाक्षी जी दोनों मिल के इस मंच को कहाँ से कहाँ लेके गए हैं। आज आपने देखा होगा पूरी दिल्ली के अंदर रिद्धि सिद्धि महिला मंच के नाम से क्लब चल रहा है। इसमें हम लोग सबको रोजगार देना, उनको काम का प्रोत्साहित करना, उनके अनुभवों को दिखाना, उनको एक ऐसा टैलेंट हम लोग उनको दिखाते हैं कि आपके अंदर जो टैलेंट है वो हमें बाहर निकाल के दिखाना है पब्लिक को कि आप भी कुछ कर सकती हैं। आज के देश, आज की जो दुनिया में आपको पता है जेंट्स तो सारे अपने सुबह से लेकर शाम तक भाग जाते हैं, लेडीज़ के ऊपर परिवार की जिम्मेदारी, उसके साथ साथ हम इन चीज़ों को अगर हम थोड़ा सा सपोर्ट कर सकते हैं तो मुझे नहीं लगता कि हमारे से जो भी बन सकता है हम सब मिलकर उनके साथ करते हैं। हमारी रिद्धि सिद्धि महिला मंच साथ में धार्मिक कार्य भी करती है। जैसे आपने देखा होगा आज राम मंदिर बना है, हाँ, उसके उपलक्ष्य में खाटू श्याम जी के जो इतने सत्संग होते हैं, हमारी धार्मिक संस्था भी बनी है जिसके अंदर सारे हमारे सहयोगी मिलके, हमारी कोर कमेटी की टीम है, उनके साथ मिलके हम धार्मिक कार्य भी करते हैं। तो इस तरह से यदि इन्हीं चीज़ों को लेकर आगे चल के हम इन चीज़ों को आगे बढ़ावा देंगे तो आज के टाइम पे लेडीज़ों को टेंशनों के अंदर जो मानसिक प्रॉब्लम्स होती हैं, जो हम लोगों को लगता है कि आधे ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट वो लोग कर लेती हैं किसी टेंशन्स को लेके, उन टेंशनों से दूर रख के हम उनको, हाँ, उनको टेंशनों से दूर करके उनका एक शारीरिक स्वस्थ उनको बना के रखते हैं ताकि वो माइंड अपना सेट हो के। कुछ लेडीज़ होती हैं कि घर में रह के सोचती रहती हैं कि हम क्या करें, हमारे पास कोई ऐसा काम ही नहीं है, तो हम उनको एक ऐसी सपोर्ट देते हैं कि आप लोग ही हमारे साथ जुड़ो और जुड़ने के बाद आपको एक काम का रास्ता मिलेगा, आपका अपना टैलेंट बाहर आएगा और दो पैसे भी आपको घर पे आएंगे। तो इस तरह से रिद्धि सिद्धि महिला मंच अपने आप में एक ऐसा मंच है जिसमें किसी को बताने की जरूरत नहीं पड़ती कि इसमें होता क्या है। बेसिकली सारी लेडीज आपस में सब मिलकर जानती हैं।
चलिए अब मैं अगर सवाल करूं, अगर पाकिस्तान से आई seema haider के बारे में सु, सुना तो जरूर होगा।
बिल्कुल, बहुत अच्छी तरह सुना है। और जिस लेडी, जिस seema haider को अभी तक कोई भी नहीं जानता था, वो सोशल मीडिया के थ्रू आज जितनी जितनी आपको पता पॉपुलर हुई है, वो किस वजह से हुई है कि उनकी अपनी ये जो गलत उन्होंने हरकत करी है, जो अपना घर बार छोड़ के, अपने शोहर को, वहाँ का शोहर को छोड़ के, वहाँ उनके तलाक भी नहीं हुआ और उसके बावजूद यहाँ अपने बच्चों को छोड़ छाड़ के सब यहाँ पे लेके आ गई हैं, जिसकी वजह से यहाँ की नागरिकता मांग रही हैं। आपको लगता है किसी महिला को उसको सपोर्ट करना चाहिए आज के टाइम पे?
सवाल यही था मेरा सरिता जी कि आपका महिला विकास मंच जो रिद्धि सिद्धि महिला मंच है, क्या वो seema haider जैसे, क्योंकि वो भी एक महिला है, उसके कितना समर्थन जो है उनका कितना करेंगी, क्योंकि इस वक्त काफी विरोध जो है वो seema haider का चल रहा है।
नहीं नहीं, देखिए हमारा बिल्कुल सपोर्ट उनके साथ नहीं है, क्योंकि इसको देखा देखी आपने शायद दूसरा नाम भी सुना होगा अंजू जी का, उनका वो भी, क्योंकि उनको लगा कि seema haider को इतनी पॉपुलैरिटी मिल गई एक नागरिकता पाने के लिए, जो कि इतने गलत तरीके से वो ये सब कर रही हैं। तो इसी तरह से अंजू जी ने भी, अंजू ने स्टेप उठाया। तो इस तरह से ये चीजें गलत हैं। गलत का साथ देने का मीनिंग है कि आप भी कहीं ना कहीं गलत हो। हमारे देश में जितनी महिलाएं हैं वो seema haider को इसीलिए पसंद नहीं करती क्योंकि वो गलत तरीके से नागरिकता लेके यहाँ पे नागरिकता मांग रही है। और आपको लगता है हमारे देश के संविधान में इस तरह की महिलाओं को कोई सपोर्ट मिलनी चाहिए? हो सकता है वो वहाँ की कुछ एजेंट बन के आई हूँ, आपको क्या पता। तो यदि हम सब महिलाएं मिलके उसका विरोध करें तो हमें इस seema haider को वापस वहीं भेजना चाहिए।
भेजना चाहिए। लगातार जो है वो मांग आ रही है। अब हमने आपको दिखाया था कि हर कोई ये चाहता है कि seema haider जो है वो वापस पाकिस्तान चली जाए, लेकिन सवाल यहाँ पे ये भी उठता है कि seema haider कहती हैं कि उन्होंने सनातन धर्म को अपना लिया, उन्होंने अपना मुस्लिम इस्लामिक धर्म जो है वो छोड़ दिया। जैसे कि आप भी बहुत सारे मंच जो हैं वो ऐसे प्रदान करती हैं महिलाओं को जो कि धार्मिक होते हैं। अगर seema haider सनातन का सहारा लेके अगर आपके मंच में आना चाहे, आपके मंच में जो है वो गुहार लगाए, तो कोई मदद की उम्मीद है?
नहीं, हमारा, हमारी संस्था के अंदर रिद्धि सिद्धि महिला मंच में इस तरह की महिलाओं का बिल्कुल विरोध किया जाएगा। साथ देने तो दूर की बात है, हमारे साथ जितनी महिलाएं जुड़ी हुई हैं सब seema haider जी के खिलाफ हैं। और कभी लाइफ में कभी ऐसा मौका पड़े जिसमें कि इस तरह के हमें सपोर्ट से अगर हम सीमा जी के साथ इस तरह से कर सकते हैं तो इकट्ठे एक साथ मिलके इस चीज़ को दूर किया जाए कि seema haider को वापस भेजना चाहिए हमारे हिसाब से।
पूर्व पति जो है वो ब-, बच्चों की मांग कर रहे हैं कि बच्चे उनको वापस, अ, जो है वो पाकिस्तान भेजा जाए बच्चों को। आपको लगता है पापा वापस जाना चाहिए?
बिल्कुल वापस जाना चाहिए। आपको लगता है इतना, देखो जिसके बच्चे होने के बाद, पति होने के बाद उसको तलाक के दिए बिना आप दूसरा यहाँ पे आके इस तरह से अपना एक नया बच-, नया बच्चे का जन्म की नागरिकता मांग रही हैं, ये चीज़ बहुत गलत है और हम लोग इसका विरोध करते हैं।
जी, तो, अ, एक अंतिम सवाल जो है वो मैं ये लूँगी सरिता जी के आगे अभी ये कार्यक्रम हुआ, जो है वो आपका होने वाला है होली का, आपके मंच के साथ जो है वो महिलाएं कैसे जुड़ सकती हैं, इसके बारे में थोड़ा सा।
आप जितनी भी महिलाएं जुड़ना चाहती हैं वो इसके अंदर हम लोगों से कांटेक्ट करके आराम से इजीली जो भी अपना प्रोडक्ट या जो भी अपना काम करती हैं, चाहे वो ज्वेलरी से कनेक्टेड हो, चाहे वो कपड़ों से कनेक्टेड हो या किसी भी आइटम्स को लिए वो हमसे कांटेक्ट करके इस संस्था के थ्रू जुड़ सकते हैं।
तो देखिए, अ, seema haider को लेके भी हमने जो है वो सवाल किया सरिता ढींगरा जी से, हमने जानने की कोशिश की। हमारा सबसे बड़ा जो सवाल है वो यही कि क्या कोई मंच, अ, ऐसा भी है या फिर क्या भारत की कोई महिला ऐसी भी है जो कि seema haider के पक्ष में बोलेगी या seema haider के बचाव में आ-, आगे आएगी, वो हम आपको पल पल दिखा रहे हैं। फिलहाल तो seema haider के खिलाफ भारत की हर एक महिला खड़ी है। आप लोग क्या समझते हैं, क्या seema haider को वापस पाकिस्तान लौट जाना चाहिए? हमें जरूर बताइएगा। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए saugandh TV।
आप देख रहे हैं saugandh TV, सौगंध वतन की।